नमस्कार दोस्तों आप सभी का bank nifty एनरेसस वीडियो में स्वागत है इस वीडियो में हम देखेंगे कि मंडे को bank nifty किस प्रकार से trade करेगा तो हम देखते हैं सबसे पहले bank nifty के strong support देखेंगे इसमें और resistance देखेंगे कि मंडे को किस प्रकार से आपको bank nifty की levels को trade करना है तो इस वीडियो को जलूर पूरा देखें यह वीडियो 100% आपको help करेगा मन्रे को trading करने के लिए तो start करते हैं इस वीडियो को बिना time based कर किये तो आप देख सकते हैं bank nifty को कि दो दिन पहले market खुलाता इधर पर close हुआ था और उसके बाद जो market खुलाता जहां पर open हुआ था market उसी level के ऊपर open हुआ था और जहां पर close हुआ था जहां पर open market हुआ था उसी level पर जाके market उस दिन close हुआ था और आज जो market open हुआ है जहां पर close हुआ था उसी level के ऊपर open हुआ है और इसने high बिना के उसी level को retest करते हुए उसी level पर support लिया है जहाँ पर open हुगा है अब हम देखते हैं कि मन देखो किस प्रकार से banknifty को आपको trade करना चाहिए तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर banknifty में जो levels देख रहे हैं अगर इस level के banknifty अगर इस level के अंदर खुलता है अगर banknifty इस level के तो यह level आपको support का काम करता हुए देखीगा अगर banknifty इसके अंदर खुलता है तो यह level आपको resistance के रूप में देखेगा अगर मन देखो market gap up open होता है और level के आसपास कहीं पर खुलता है या फिर यहाँ पर कहीं पर खुलता है नीचे की तरफ आता है तो यह लेविल आपको support के रूप में देखने को मिलेगा 44406 का लेविल है जो support के रूप में देखेगा अगर yeah ये की आपको support के रूप में देखेगा को कि किा अगर अगर market gap down open होता था धर पह zach adesso तो यह लेवल आपको रिजिस्टेंस के रूप में देखने को मिलेगा वांकि मार्केट कुछ ऐसा सो कर रहा है कि मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है तो उसके लिए आपको मार्केट पे इस लेवल को ज्यादा धेहन रखना है छवालि से जाफ़ चाट सो एकिसट की लेवल पे अगर मार्केट यहाँ पे जहाँ खुलता है टाइम बिताता है वर ऊपर की ओ निकलता है तब आप काल को वाय कर सकते हैं और trade इस प्रिकार से कर सकते हैं फिर आपको जो level resistance देखने को मिलेगा वो इस level पर मिलेगा 44,800 के आसपास आपको resistance देखने को मिलेगा इस level पर और आपको अच्छा target देखने को मिलेगा उस दिन जिस दिन market इस level के ऊपर trade करना start करेगा जो की daily market अब reversal start कर चुका है market पहले downtrend में था अब मांकी तीन दिन से अब trend बनाने की full try कर रहा है तो market आपको इस परकार से देखने को मिलेगा Monday की रूप में तो कुछ इस परकार से Monday को आपको Wank Nifty को trade करना है अब हम देखते हैं Nifty 50 का chart कि Nifty 50 को किस परकार से trade करना है दोस्तों आप स्क्रीन पर chart देख सकते है Nifty 50 का इस chart में भी आपको साब साब देख रहा है market एक अप trend में जाने वाला है और हो सकता है Monday के दिन और gap up open हो और market और उपर की तरफ निकल जाए क्योंकि अब ये market में एक reversal लगा चुका है एक परकार से और market उपर की तरफ निकलने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है तो Monday को देखते हैं किस परकार से trade करना है अभी जो हमने चार्ट लगाया हुआ है इसमें वो 15 मिनिट का लगाया हुआ हुआ है अगर market इस level के ऊपर खुलता है और time बिताने की बाद ऊपर की तरफ निकलता है तब आप इसको buy कर सकते हैं और अगर ये और इस level के अंदर खुलता है तो ये level आपको support की रूप में देखेगा अगर इस level के आसपास खुलता है तो यह level आपको support की रूप में देखेगा और इस level के ऊपर खुलता है तब आपको यह level support की रूप में मिलेगा अगर इधर पर खुलता है open ऊपर की तरफ नकलता है तब आप इसमें call buy करके trade कर सकते हैं Monday के दिन तो आपको जरूर सोन में आया होगा किस प्रकार से इसको trade करना है अब हम इसमें देखते हैं कि trend line किस प्रकार से इसमें form हो रही है आज जो trend line form हुई है वो इस प्रकार से form हुई है उसके एक दिन पहले जो trend line form हुई थी वो कुछ इस प्रकार से form करते हुए market trade कर रहा है डेली कुछ न कुछ market कि अधर बंगे आप faj då निखने को मिल रहा था इभ उस रेजिस्टेंस से बाहर निकल चुका और मार्केट मैं पते सकते हैं यॉज इस लेवल पर आपको resistance देखने को मिल रहा था वैंक निप्टी में और आज वैंक निप्टी को जितने जादा सेयर हो सकते जादा सेयर कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए मिलते हैं मंडे की दिन लाइव में